नमस्कार, AquaTreat में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। आज का disease है Fungal disease Saprolegniasis. यहाँ जी साइलेंट है, इसको Cotton wool disease भी कहते हैं। ये winters में होती है ज़्यादातर। तो शुरू करते हैं। Here we go to our first slide. Saprolegnia species से होता है, लगभग 100 साल से इसकी उपस्थिति दर्ज है। कंटेजियस disease है, मछली से मछली को होता है और इस पानी द्वारा स्पोर से भी बहुत दूर तक ये बीमारी फैलती है। इसको Cotton wool disease कहते हैं। ख़ास तौर से ये winters में होती है। इसमें Saprolegnia parasitica और सेप्रोलेनिया डिक्लिना से होती है। इसमें winter kill syndrome बड़ा फेमस है इसका। पूरे का पूरा तालाब में ही ह्यूज मॉर्टेलिटी हो जाती है जब ये सिस्टमिक बीमारी हो जाती है। सिस्टमिक का मतलब जब ये बीमारी अंदर पहुंच जाती है और इंटरनल ऑर्गन्स में फैल जाती है। बड़ा ही अपॉर्चुनिस्टिक fungus है। जब मछली थोड़ा बीमार रहे या कोई और इसको एक्सटर्नल इंजरी वगैरह हुई है तब ये तुरंत उसको पकड़ लेता है। साइट ऑफ इन्फेक्शन में ये सर से और पीठ से शुरुआत होती है। सर्कुलर पैचेस होते हैं, गोल गोल छोटे छोटे धब्बे हो जाते हैं जो धीरे धीरे बड़े होने लगते हैं और पूरे शरीर की सतह पर फैल जाते हैं। अंडे से लेकर वयस्क मछली तक जितने भी जीवन के चरण हैं, ये किसी भी चरण में इफेक्ट कर सकती है। साइन एंड सिम्टम्स में इसमें पैचेस शुरू होते हैं सफ़ेद रंग के या ब्राउन रंग के, जो रुई के गुच्छे की तरह होते हैं, और ये धब्बे जो हैं वो शरीर पर फैलने लगते हैं। पहले छोटा सा फोकस होता है, फिर वहाँ से ये जो इसके हाइफी होते हैं, जिनको तंतु बोल सकते हैं आप, लंबे लंबे तंतुओं को फैला कर ये बीमारी जो है आगे बढ़ती है। ये देखिए यहाँ पर जो है इस तरह से पैच बन जाएगा जो काफ़ी बड़ा हो गया है, रुई का गोला। यहाँ पर आप देख सकते हैं दो स्थानों पर है डॉर्सल रीजन में मछली के। तो ये ड्राई और मतलब सूखा हो जाता पैच होता है, और जो स्किन होती है यानी त्वचा, उसमें से जो म्यूकस सिक्रीट करने की उसकी कैपेसिटी है वो ख़त्म हो जाती है। वो उसे जो पैचेस होते हैं वो इलाके रंगहीन हो जाते हैं, वहाँ से एक पिगमेंट्स गायब हो जाता है और धीरे धीरे ये छोटे से शुरू होता है और फिर फैलने लगता है। इस तरह के ये पैचेस होते हैं और 50% बॉडी में ये फैल फैल कर ये प्रभावित कर सकता है बाह्य त्वचा को।
गिल्स में भी हो जाते हैं, नाक में भी हो जाता है, आँख में भी ये फैल जाता है, हर जगह इसका हाइफी। और आँख जो है वो अंदर की तरफ धसी हुई हो जाती है, जिसको एंडोप्थैल्मिया बोलते हैं। ये चित्र देखिए, इसमें ये आँख जो है अंदर की तरह धसी हुई है। कुछ बीमारियों में एक्सोप्थैल्मिया हो जाता है, यानी कि बाहर निकल आती है आँख, बल्जिंग पॉप आउट कर जाती है, लेकिन यहाँ पर अंदर धंस जाती है। टिश्यू डिजनरेशन होने लगता है और इसके चारों तरफ जो है ये आप देख रहे हैं, ये जो अधिक रक्त स्राव वाला जो है मार्जिन बन जाता है, यहाँ पर हेमरेजेस होने लगते हैं। तो इनसे जो है मछली का जो इन्फेक्शन है यहाँ पर वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और यहाँ से मॉर्टेलिटी बहुत ज़्यादा होने की संभावना हो जाती है। तो ये जो फंगस है ये मछली के जो परासरण प्रेशर है यानी दबाव है, ऑस्मोटिक प्रेशर जिसको बोलते हैं, उसको ख़राब करता है और उसको ख़राब करके ये आक्रमण करता है। और जैसे जैसे ये आक्रमण करता है और अपने हाइफी फैलाता है तो ये जो छोटे छोटे घाव देख रहे हैं आप, ये बड़े भी हो जाते हैं, अल्सरेटिव घाव हो जाते हैं इस तरह से। और इस समय इसके बाद मछली जीवित नहीं बचती और ये बहुत ही लास्ट स्टेज हो गया है। और इसके बाद मछली जो है वो बिल्कुल ही स्लगिश हो जाती है, चल फिर नहीं पाती और बिल्कुल अपना संतुलन खो देती है और मरने के ठीक पहले जो है उसका इक्विलिब्रियम भी, बैलेंस भी सब बिगड़ जाता है। मॉर्टेलिटी जो है वो 10 से 50 परसेंट होती है जब तक ये एक्सटर्नल रहता है। लेकिन ये जो फंगस है ये फोकस जहाँ पर होता है वहाँ से रेडिएट करता है हाइफी फैला करके, और फिर ये जो है त्वचा की सतहों के अंदर घुस जाता है और उनको डिस्ट्रॉय कर देता है। और कुछ केसेस में तो ये मसल्स तक पहुँच जाता है और मसल को डिस्ट्रॉय कर देता है। बेसिकली तो ये सेकेंडरी इन्फेक्शन की तरह मछलियों को लगता है। उन मछलियों में जो पहले ही कोई दूसरी बीमारियों को झेल रही हैं या स्ट्रेस्ड है या उन पर कोई एक्सटर्नल वो हो गया है, क्या डैमेज हो गया है जिससे उनके स्केल्स निकल गए हैं, वो साइट्स जो होती हैं वहाँ पर फंगस के जो स्पोर्स हैं वो वहाँ घुस जाते हैं, वहाँ कब्ज़ा कर लेते हैं, अपना घर बना लेते हैं और उसी फोकल पॉइंट से फिर वो अपने हाइफी रेडिएट करके मछलियों पर और ज़्यादा प्रभाव इस बीमारी का बढ़ाते हैं। ये एक चित्र देखिए, यहाँ पर आपको गोल गोल दो वो दिख रहा है, ये हाइफी का एंड पीस है, ये गिल्स के अंदर है, ये फूल जाते हैं और यहाँ से फिर बाद में ये स्पोर्स रिलीज़ करते हैं, वो स्पोर फिर जा कर के दूसरी मछलियों को और इन्फेक्ट करते हैं।
सिस्टमिक माइकोसिस यानी कि फंगस के जो बीमारी है वो जब अंदर पहुंच जाती है तो लीवर को, स्प्लीन को, आइज़ को, किडनी को, सबको डैमेज करती है। सबको एक तरह से इसके माइसीलियम या इसके फिलामेंटस स्ट्रैंड्स जो हैं, तंतु हैं, वो छाप लेते हैं और फिर बहुत मैसिव मॉर्टेलिटी होती है। यहाँ पर मुंह के पास देखिए कितना ज़्यादा फंगस हो गया है और इधर डॉर्सल रीजन में और साइड में घाव होना शुरू हो गया है। ये बीमारी का जो होने का सबसे प्रमुख कारण है वो poor living conditions है, यानी कि बहुत ही ख़राब स्थिति में अगर मछली रहेगी उसका इम्यून सिस्टम वीक होगा और ये फंगस जो है उस समय इसमें कॉलोनाइज़ कर लेगा। ओवर फीडिंग सेकंड सबसे बड़ा कारण है, क्योंकि जब आप ओवर फीडिंग करते हैं तो बहुत सा खाना बच जाता है, जब बच जाता है तो उस पर ये फंगस जाके वहाँ पे ग्रो करने लगता है और वहाँ पे अपनी life cycle पूरी करता है और वहाँ से फिर इनकी संख्या बढ़ जाती है और ये दूसरी मछलियों के ऊपर आक्रमण कर सकते हैं। लो डीओ नहीं होना चाहिए, हाई स्टॉकिंग डेंसिटी होती है तो इस, इस बीमारी को बढ़ावा मिलता है। अमोनिया की स्पाइक्स आएंगी अगर, मतलब अचानक अमोनिया बढ़ेगा और उस समय टेम्परेचर अगर लो हो गया तो निश्चित रूप से ये बीमारी का आउटब्रेक हो जाएगा। हाई पीएच भी इसको बढ़ावा देता है और winters की एक ख़ास तौर से बीमारी है, इसीलिए इसको जो है winter kill syndrome बोलते हैं। ट्रीटमेंट के लिए सबसे पहले यह निश्चित कर लेना है कि भाई ये बीमारी हो गई है, उसके लिए आप टेस्ट करा सकते हैं। हालांकि ये देख के ही पता लग जाता है कि ये बीमारी आ गई है, तो तुरंत ही उसका इलाज करना बहुत ज़रूरी है। अगर डिले हुआ तो ये बीमारी फिर कंट्रोल में आती नहीं है। फॉर्मलिन इसमें 37% फॉर्मल्डिहाइड का इस्तेमाल करना चाहिए 25 ppm पर, या पोटेशियम परमैंगनेट 5 मिलीग्राम पर लीटर यानी कि 5 ppm में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें बहुत बड़ी एक चेतावनी है कि ये दोनों में से किसी एक को ही यूज़ करना है, दोनों को एक साथ यूज़ कभी नहीं करना है। फॉर्मलिन बाज़ार में मिलता है, 35 से 37% ये वो वेट बाई वॉल्यूम है, इसमें इसको आप ले सकते हैं। पोटेशियम परमैंगनेट के क्रिस्टल्स भी उपलब्ध हैं, इन दोनों में किसी एक से इलाज किया जा सकता है। और कॉपर सल्फेट इसमें बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है। ये बेसिकली एल्गी साइड होता है, यानी कि ये शैवाल नाशक होता है कॉपर सल्फेट। इसे 0.5 से 1 ppm for 100 ppm alkalinity of water पे इस्तेमाल करते हैं। देखिए कॉपर सल्फेट का इस्तेमाल कितना करना है ये पानी की एल्कलिनिटी पर निर्भर है। ये कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल्स इस तरह से होते हैं।
अगर एल्कलिनिटी 50 ppm से कम है या 300 ppm से ऊपर है तो फिर कॉपर सल्फेट का इस्तेमाल नहीं करना है, इसकी टॉक्सिसिटी बहुत बढ़ जाएगी और 50 ppm से नीचे होने पर ये उतना इफ़ेक्टिव नहीं रहे। इसके लिए एक जनरल फार्मूला है कि जो डोज होगी कॉपर सल्फेट की ppm में, वो टोटल एल्कलिनिटी कितना है ppm में डिवाइडेड बाई 100 रहेगा। तो मान लीजिए कि अगर एल्कलिनिटी 100 ppm है तो उसको हम 100 से डिवाइड करेंगे तो 1 आएगा। तभी ऊपर देखिए वो डोज लिखी हुई है maximum 1 ppm copper sulphate for 100 ppm alkalinity of water. दूसरे और भी इलाज हैं, साल्ट वाटर बाथ जो है 10 से 25 ग्राम पर लीटर के हिसाब से 5 से 30 मिनट रख सकते हैं। बेंजलकोनियम क्लोराइड 2 मिलीग्राम पर लीटर का बाथ दिया जा सकता है। लेकिन ये सब चीज़ें तब हो पाएंगी जब आप इन्फेक्टेड मछलियों को निकाल के किसी एक जो है ट्रीटमेंट स्टोरेज में उसका इलाज करें अच्छी तरह से और एरेशन लगा करके। मेलेसाइट ग्रीन भी इस्तेमाल होता था पहले, लेकिन 2002 में ये बैन हो गया है, तब इसका इस्तेमाल नहीं करिएगा। जो भी आप इस्तेमाल करें वो USFDA या गवर्नमेंट की गाइडलाइंस के अनुसार ही करें, ये बहुत ज़रूरी है। प्रिवेंशन के लिए वाटर क्वालिटी बहुत अच्छी होनी चाहिए, वरना इस बीमारी को आप रोक नहीं पाएंगे जाड़ों में। और पॉन्ड प्रिपरेशन इसके लिए शुरू में अगर अच्छे से हो तो बहुत अच्छी बात है। रफ़ हैंडलिंग मछली को नहीं करना है, उसे कोई चोट चपेट नहीं लगनी चाहिए, या ओवर क्राउडिंग हो तो एक मछली दूसरे मछली को हार्म कर रही है, कुछ बुलिंग करती है, कुछ एग्रेसिव होती हैं, तो उससे ये चोट चपेट लगती है, जिससे ये सेकेंडरी इन्फेक्शन की तरह ये मछली में आ जाता है। एल्कलिनिटी 100 के ऊपर होनी चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। ओवर फीडिंग बिल्कुल ना करें और अनईटन फीड बिल्कुल ही रहना नहीं चाहिए, उसी से ये जो फंगस है बहुत तेज़ी से ग्रो कर जाता है। इस बीमारी का स्प्रेड ना हो और ओवरऑल मॉर्टेलिटी जो है वो बहुत कम हो, इसके लिए जैसे ही पता लगे कि Saprolegniasis बीमारी आ गई है, तुरंत आप मछलियों को हार्वेस्ट कर दीजिए तो आप सुखी रहेंगे। ये पॉइंट को हमेशा याद रखिए, इस बीमारी के लिए ये पॉइंट बहुत इम्पॉर्टेंट है। और स्पोर्स जो है वो कहीं से भी आ सकते हैं, हवा से उड़ के आते हैं, पंछी उड़ के आते हैं, उनके बीट होती है, फीसेस उसमें हो सकते हैं, उनके शरीर पे हो सकते हैं, स्पोर्स कहीं से भी आ सकते हैं फार्म पर, तो उससे ये वाटर में आ जाएगा स्पोर्स, या जो आदमी वहाँ काम कर रहे हैं उन पर आ सकता है, और इक्विपमेंट में या आप जो फीड खिला रहे हैं उसमें आ सकता है, और वहाँ से ये मछली को फैल जाएगा। ध्यान रहे कि आदमियों को यानी ह्यूमन बीइंग्स को इस बीमारी से, इस फंगस से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, वो हम लोगों में नहीं हो पाती है, ऐसा कोई रिकॉर्ड नहीं है।
प्रॉपर सैनिटरी प्रोसीजर्स करिए अपने फार्म पर, ये बहुत ज़रूरी है जिससे कि ये बीमारी आने, ये या कोई और भी बीमारी आने ही ना पाए। इसके ऊपर एक अलग से वीडियो लाएंगे, थोड़ा देर हो रहा है लेकिन इसको हम ज़रूर बनाएंगे इस पर एक वीडियो। जो भी दवा आप इस्तेमाल करें, जो भी प्रोसीजर इस्तेमाल करें, वो बिल्कुल एनवायरनमेंट फ्रेंडली होना चाहिए ताकि ज़रा भी आप एनवायरनमेंट को नुकसान ना पहुंचाएं। और अपने पॉन्ड में और अपने फार्म पर जो भी आप प्रैक्टिसेस इस्तेमाल कर रहे हैं, ये अगर ये बीमारी आई हुई है तो इसके बाद सब इवेल्युएशन करिए सारे प्रैक्टिसेस को, प्रोसीजर्स को, डिज़ाइंस को, और ज़रूरत पड़े तो नेसेसरी चेंजेस करिए ताकि ये बीमारी दोबारा आपके फार्म में ना आए। तो Saprolegniasis बाय बाय, मिलते हैं अपने नए वीडियो में एपिज़ूओटिक अल्सरेटिव सिंड्रोम के साथ। तो अगर आपने इस वीडियो से कुछ नया सीखा है, कुछ नया हासिल किया है, तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।